हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। AIIMS रायबरेली भर्ती 2023। दोस्तों, AIIMS रायबरेली से group B and group C की परमानेंट भर्ती आ चुकी है। ऑल इंडिया भर्ती है, पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, AIIMS रायबरेली से 149 पदों पर pharmacist, junior engineer, assistant engineer, lab technician, paramedical staff, nursing अर्दली, इसके अलावा 36 पोजीशन पर अलग अलग यहाँ पे भर्तियाँ निकाली गई है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे Syllabus के बारे में। तो दोस्तों, Syllabus क्या होगा, फार्मासिस्ट का Syllabus क्या होगा, जेई का Syllabus क्या होगा, लैब टेक्नीशियन का Syllabus क्या होगा, नर्सिंग अर्दली का Syllabus क्या होगा, इसकी जानकारी इस वीडियो में देंगे। इसके साथ ही एग्जाम सेंटर यानी कि टेस्ट सिटी सेंटर क्या है, इसकी भी जानकारी देंगे। नेगेटिव मार्किंग के बारे में जानकारी देंगे and minimum qualifying marks category wise इसकी भी जानकारी हम आपको इस स्पेशल वीडियो में देने वाले हैं। तो अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए आपको लेके चलते हैं AIIMS रायबरेली की वेबसाइट पर। तो दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान रायबरेली, AIIMS रायबरेली का दोस्तों जॉब पोर्टल यहाँ पे ओपन हो चुका है। दोस्तों, यह रिक्रूटमेंट पेज है और इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस वेबसाइट पे आइए। इस वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पे आपको देखना है number second option, advertisement for recruitment to various group B and group C non faculty post on direct recruitment basis at AIIMS Raebareli, यानी कि परमानेंट सरकारी नौकरी है और यहाँ से 149 पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। सबसे अच्छी बात, ऑनलाइन शुरू हो चुका है और आप लोग जो हैं 16 अक्टूबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो लास्ट डेट यहाँ पे 16 अक्टूबर 2023 रखी गई है। बाकी डाउनलोड डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे आपकी फुल नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे आप लोग देखिए, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान Raebareli, All India Institute of Medical Sciences Raebareli, Munshiganj Raebareli, pin code 229405, Uttar Pradesh, India. यहाँ से परमानेंट भर्ती निकाली गई है। नोटिफिकेशन डेट मेंशन है 14 सितंबर 2023। और नीचे आओगे तो यहाँ पे बहुत सारे 36 अलग अलग पोजीशन पर वैकेंसी के डिटेल्स यहाँ पे शो कर रही है। असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की वैकेंसी है, ए यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी है और ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट की वैकेंसियां हैं।
डेंटल हाइजीनिस्ट टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे वैकेंसी है। ये सभी अभी ग्रुप बी की वैकेंसी दिखाई जा रही है। इसके नीचे आओगे तो ग्रुप सी की वैकेंसी मिलेगी। बाकी मैंने क्वालिफिकेशन के बारे में एंड वैकेंसी के डिटेल्स के बारे में, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, एज क्राइटेरिया के बारे में पहले ही जानकारी दे दी है। चैनल पर वीडियो मिल जाएगी, जाके देख लेना। अब जैसे आप लोग नीचे आओगे तो सबसे पहले बता दें, अभी आपका ऑफिशियल फुल सिलेबस जारी नहीं किया गया है, बाकी सब कुछ यहाँ पे जारी कर दिया गया है। जिसमें आप लोग देखिए, सबसे पहले सीबीटी मोड में आपका एग्जाम होगा, यानी कि ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा। इसके लिए साफ साफ यहाँ पे बताया गया है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग जैसे आओगे तो देख सकते हो सीबीटी मोड में आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और एग्जाम सेंटर सिटी की जानकारी दे दी गई है। बारह एग्जाम सिटी सेंटर बनाए गए हैं इसके लिए। नंबर वन नई दिल्ली, दिल्ली एनसीआर आपका एग्जाम सिटी सेंटर बनाया गया है। बेंगलुरु आपका एग्जाम सिटी सेंटर बनाया गया है। जम्मू आपका एग्जाम सिटी सेंटर बनाया गया है। मुंबई आपका एग्जाम सिटी सेंटर बनाया गया है। लखनऊ, जयपुर, कोलकाता, पटना, चंडीगढ़, हैदराबाद, गुवाहाटी, भोपाल, यह आपका एग्जाम सिटी सेंटर बनाया गया है, यानी कि आपके राजधानी में आपका एग्जाम होगा। अगर हम बात करते हैं उत्तराखंड, तो उत्तराखंड का आप लोग देखोगे तो कहाँ पे एग्जाम होगा, तो उत्तराखंड वाले या तो फिर दिल्ली में एग्जाम दे सकते हैं या फिर लखनऊ में एग्जाम दे सकते हैं। राजस्थान वाले जयपुर में दे सकते हैं और दिल्ली वाले दिल्ली में दे सकते हैं और हरियाणा वाले भी यहाँ पे दिल्ली में एग्ज़ाम दे सकते हैं या उत्तर प्रदेश में दे सकते हैं और बिहार वाले पटना में दे सकते हैं और मध्य प्रदेश वाले भोपाल में एग्जाम सिटी सेंटर रख सकते हैं। तो ऐसे करके अच्छे अच्छा यहाँ पे एग्जाम सिटी सेंटर दिया गया है। बस उत्तराखंड कुछ ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे एक भी एग्जाम सिटी सेंटर नहीं दिया गया है। बाकी आप लोग आओगे तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखी गई है और फुल सिलेबस की जानकारी अभी इस नोटिफिकेशन में नहीं दी गई है। लेकिन मैं आपको बता दूँ, आपको जीके पढ़ना है और आपकी जो टेक्निकल पार्ट है, जैसे कि फार्मासिस्ट है तो आपको फार्मेसी से पढ़ना है, लैब टेक्नीशियन है तो आपको डीएमएलटी, बीएमएलटी जो आपका टेक्निकल पार्ट है उससे आपको पढ़ना है। तो जीके से भी क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट और जो आपका टेक्निकल पार्ट है तो उससे तो आएगा ही आएगा। अब कितने क्वेश्चन आएंगे तो सौ क्वेश्चन आएगा, सौ नंबर का आएगा, वन बाई फोर का यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। तो सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर का रहेगा और नाइन्टी मिनट का यहाँ पे समय होने वाला है। बस अभी ये नहीं बताया गया है कि जो आपका टेक्निकल है उससे कितने क्वेश्चन आएंगे, जीके से कितने क्वेश्चन आएंगे, अभी इसकी जानकारी नहीं है। फुल सिलेबस अलग से आएगी, थोड़ा वेट करिए। बाकी मैंने आपको बता दिया है टेक्निकल पढ़ना है आपको, जीके आपको पढ़ना है। सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ नंबर का रहेगा, नाइन्टी मिनट का समय मिलेगा, वन बाई फोर का नेगेटिव मार्किंग है। और यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखी गई है। जो आपका सीबीटी मोड में एग्जाम होगा इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, इससे कम मार्क्स लेके आओगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। तो यूआर कैटेगरी में सौ में आपको चालीस नंबर लाने होंगे और ओबीसी एनसीएल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो आपको सौ में पैंतीस नंबर लाने होंगे। और अगर आपकी कैटेगरी एससी एसटी है या पीडब्ल्यूबीडी है या एक सर्विसमैन हो तो आपको सौ में तीस नंबर लाने होंगे। यह मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है सीबीटी के लिए, और इससे कम मार्क्स लेके आओगे तो आपको डिसक्वालीफाई कर दिया जाएगा, साफ साफ यहाँ पे बताया गया है। बाकी इसका आंसर की भी आएगा, ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ, आंसर की भी आएगा और आंसर की में आप लोग अपने क्वेश्चन पेपर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। और किसी क्वेश्चन पर अगर आपको ऑब्जेक्शन करना रहेगा तो सौ रुपये पेमेंट करके आप लोग जो है क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन कर सकते हो। तो पर क्वेश्चन सौ रुपये के यहाँ पे ऑब्जेक्शन फीस लगने वाली है। दो क्वेश्चन करोगे, दो क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन करोगे तो दो सौ रुपये आपको फीस देने होंगे, पेमेंट करना होगा। एक क्वेश्चन पर सौ रुपये आपको जो है चार्ज यहाँ पे देना पड़ेगा अगर आपको ऑब्जेक्शन करना है। बाकी आपका आंसर की आएगा, उससे आप लोग क्या देख सकते हैं कि आपने जो है कितने क्वेश्चन किए थे, कौन कौन से क्वेश्चन किए थे, किस टाइप के क्वेश्चन थे, सब कुछ यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से आप लोग देखिए सीबीटी के बेस पर ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा और 16 अक्टूबर तक आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों हमने आपको इस वीडियो में नंबर वन Syllabus जो कि ऑफिशियल है यहाँ पे बाद में आएगी, यानी कि जीके से कितने क्वेश्चन आएंगे, मैथ से आएगा या नहीं आएगा, रीजनिंग आएगा नहीं आएगा, और टेक्निकल से कितने क्वेश्चन आएंगे, इसका जो फुल Syllabus है अलग से आएगी। बाकी मैंने आपको बता दिया कि आपको टेक्निकल से तो क्वेश्चन आएंगे आएंगे और जीके आ सकता है, ये आपको पढ़ लेना है जब तक यहाँ पे फुल Syllabus नहीं आ जाता। इसके बाद निगेटिव मार्किंग के बारे में मैंने आपको बिल्कुल ऑफिशियल बता दी है। वन बाई फोर का निगेटिव मार्किंग है, चार क्वेश्चन गलत करोगे तो एक नंबर कटेंगे। और टेस्ट सिटी सेंटर के बारे में जानकारी दे दी है, सीबीटी मोड में आपका एग्जाम होगा और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में भी जानकारी हमने आपको दे दी है, कितना समय मिलेगा, कितने क्वेश्चन रहेंगे, एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, इसकी भी हमने आपको जानकारी दे दी है।